ओके तो भाई रोमर रेंज वर्ट से जे उसो का जब मैच होने वाला है इस वार का समर स्लैम के अंदर उस मैच का एंडिंग क्या होने वाला है साथी साथ उस मैच का कौन सा श्रीपिलेशन होना यह भी निकल कर सामने आ चुका है इसके लबा हमारे दा फिंड ब्रेवाइट के बारे में बहुत बड़ा दो रिपोर्ट निकल कर सामने इसके लबा और भी बहुत सार अपडेट है आज की इस वीडियो के अंदर इस वीडियो के बात करता है इस वीडियो के बारे में जिनके बारे में थोरसा साद निकल कर सामने आ है और current report के according backy lease का जो match था रोग के उपर against जो ये start की smash के अंदर वो injured हो चुगी है current report के according उनका जे injury बैता जारा बहुत जादा नहीं पर हाँ actually इस match के अंदर वो injured हो चुगी थी तो भाई I hope ये जल्द से जल अपना recovery करो summer slam के अंदर finally अपना rivalry को ये खतम करे क्योंकि इस rivalry को मैं summer slam से ज्यादा देखना नहीं चाहता अभी current time में 20 दिन बचा हुआ है summer slam होने में वैसे मैं confirm नहीं हूँ पर कल के Monday night rock को उपर हमें जो main event के अंदर जो हमें six man tag team match देखने को मिला था और नौर्थ अमेरिकन जो champion थे उनसे पंगा भी ले लिए और कमाल की बात है कि next week clean का match भी ओफिसल हो चुगा जीतने नहीं वाले क्योंकि obvious सी बात है डॉम डाउं जो main roster को पर रहने वाले ते नेक्शी चैंपेस वेल्ट यह क्यों ही यहाँ पर लेकर आएंगे W.E. वाले इस match को already build भी करना सुरू कर देगी summer slam के run मतलब summer slam के बाद W.E. वाले इस match को build करना सुरू कर देगी वैसे भाई मैं आपको उदा दू अगर यह match Royal Rumble से पहले हो जाता मतलब ही WrestleMania के अंदर अगर यह match नहीं हो तो तो यह match non title भी होने वाला है वैसे भाई recent time में W.E. वाले कुछ ज़्यादा ही profit कमा रहे है उन्होंने बहुत सारे record actually ने तोड़ दिया है आपको यह बात जानकर सौग होगा कि पिसले 22 साल में W.E. वाले जितना merchandise sell नहीं किये current time में उतना जाई है merchandise sell कर रही है इसले बार इससे ज़्यादा merchandise W.E. वाले ने 2001 के अंदर sell के तो उसके बाद current time में यह sell कर रही है साथी साथ current time में W.E. कंपरी का जो stock all time सबसे high जा रहा stock इससे ज़्यादा stock आस तक कभी high ने गया W.E. कंपरी का में match के quality के बारे में बिल्कुल भी नहीं बात करो मैं बात करो पैसा का मामने वाले W.E. वाले सबसे ज़्यादा पैसा कमाने वाले इस वर का summer slam केंदर क्योंकि यह इस वर जितने में matches होने वाला summer slam केंदर मेरे खाल से मैं बहुत कमी match के लिए excited हूँ बात कलते अपने ब्रेवाइट के बारे में जिनके बारे मुझे आपको बहुत सारा रिपोर्ट देना है अक्चुले रिसेंट टायम में अंडर्टेकर अपने एक इंट्रिव्यू के अंदर इस बात को रिवील कियें कि अगर ब्रेवाइट अगर आ आ रहा तो उसको फिंड बाला ब्रेवाइट बिल्कुल ही पसंद ही नहीं है वैसे इनके बारे में एक और रिपोर्ट ये निटल कर सामने है मतलब पहले के जैसा नहीं होने वाला कि Brave White रिटरंड से पहले ही बहुत सारा हमें rumor देखने को मिलेगा, बहुत सारा हमें बार्कोर देखने को मिलेगा बहुत अराम से secret तरीके से Brave White का इस वार रिटरंड करवाने वाले डबली वाले ऐसा report का काना था हाई आप लोग देख सकते हैं rumor तो बहुत सारा रहा पर मुझे क्या लगता है Brave White का कवर रिटरंड होने वाला, आज साम की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला तो आज साम का वीडियो काफी अधा important होना था आप लोग बिल्कुल भी उसे miss मत कीजेगा नेशनलों बात करते हैं Bloodland के स्टोरी लाइन के बारे में जिसके बारे मुझे आपको बहुत सारा अपडेट देना, आप लोग सारे लोग इसे ध्यान से सुनी है अगर आपको ये लगता है कि WWE इस स्टोरी लाइन को रोमर रेंज के लिए चला रहे ही तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं है WWE करेंटा में इस स्टोरी लाइन के अंदर सिर्फ दो रेसलर को फोकस करें सबसे पहले हमारे जे उसों सेकेंड हमारे सोलो सिकोवा अगर आपको नहीं पता तो करेंटा में पूरे रेसलिंग वर्ल्ड के अंदर MJF से भी जादा है यहाँ पर होट टॉपी करेंटा में जे उसों बने हुए तो हाई जे उसों को करेंटा में डबली वाले काफी यदा मेगा पूस देने का कोसिस करें ताकि यह वर्दी अपोनेंट लगे रोमर रेंज के सामने साथी साथ रोमर रेंज जो जे उसों का मैच होना लो इस मैच के अंदर कौन सा स्टिपुलेशन होने वाला साथे उस मैच का किस तरह से इंडिंग होने वाला इसके बारें रिपोर्ट निकल कर सामने आ चुका है तो करेंट रिपोर्ट के अगारिंग हमें समर स्रैम के अंदर रोमर रेंज जो जे उसों के बीच में हमें लास्ट में स्टेंडिंग में साइस से देखने को मिल सकता है पसके अंदर कंडीसें रखने है मेरे ख्यास से डवलीवाले बहुत सारे कंडीसें रखे मैच के अंदर क्यूकि वालों को इसी मैच को बहुत जUA हाइलाइट देखाना है क्यूस्थे समर स्लैम के अंदर सबसे बहुत रहे ट्रैक्स ऑन और सेंटर जो होने वाला वो एक्चुलन यही मैच होने वाला साथी साथ आपको पता होगा ये मैच अल्रिट डबलव के इंदर दो से तीन वार हो चुका है हेलिणा सेल भी मैच इन के बीच में हो चुका है तो भाई डबलवव वालों को इस बर करना परेगा कुछ है लगा पाथे साथ आपके एकर mind में ये स्वाल आ रहाा किoires का इंडिंग की होने वाला, तो इस मैच के इंडिंग के बारे में बहुत बद्धा रिपोर्ट निकल कर सामने आ चुका है। मुझे पसंदा गां niesोından आपको आज साम जान के विडियो के इंडियो के अफंने i dag मैं को मैंने का अकुल नीग कर सामने आ चुक है चुक हैं आप लोग यहां पर देख भी सकते हैं पर रोमा रेज नमबर टू पर ब्लडन है नमबर थी पर ब्रोकल से नमबर फॉर पर लिम और नमबर फाइब आसका है और उसके आगे का भी आप लोग लिश्ट देख सकते हैं सबसे लास्ट में आप डूम है का नाम है इस लिश्ट को देखने के बाद मुझे थोड़ा सा को मुझे कुछ भी नहीं बोलना यार इसके बारे मैं आपको एक फोटो सिंपल दिखाता हूं आप लोग सारा लोग को समझ में आ जाए आप लोग यह फोटो देख सकते हो जो कि मेरे ख्यासे 90's 80's का होगा यह जो हाथ में जो हल्क होगन का बच्चा है यह रोमन रेंज है तो पर हल्क होगन का जो उतना फैन फोलोईंग था नाइटीज एटीज नाइटीज के अंदर उतना था हल्क होगन का जो आना पर को इंटरेट नहीं चलते था आप ऐसा नहीं दिखा सकतो कि हाँ इनके इंस्टरग्राम को पर इतना फॉलोवर था उच्छा है तो मेरे ख्याल स पर इसके पीछे का रीजन भी नहीं कर सामने आ चुका और इसके पीछे का रीजन नहीं के खुद के प्रमोसिनल काम से कुछ बाहर जा रहे इसलिए कंपनी के अंदर नहीं देखने वाला नेक्स बीचाने आते क्यों हैं यहां पर बहुत जाद चांसे लग रहा है रेंडिय रिटरं करके आपन मैटरल को सेफ कर सकते हैं वैसे इंपीरियम के बारों है लास्ट अपडेट आप लोग सारे लोग इसे ध्यान से सुन लिए गा मैंने कल के बीड़ों के अंदर आपको बताया था कि साथ इंपीरियम का यहां पर ब्रेक अप हो सकता है आपने रौ के ऊप विड़ों अगर आपको पसंद आए तो साथ ही साथ जिन लोग को मेरे सब प्रस्नाली चैट हम बात करना भाई सारो लोग मेरे इस्ट्रगाम को पर आ सकते हैं